नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, आज हम बनाएँगे पोहे से एकदम नया टेस्टी चटपटा नाश्ता, जिसे आप बारिश में बना सकते हैं, सर्दियों में बना सकते हैं या फिर गर्मियों में भी बना सकते हैं। और या सुबह की जल्दी में आप कुछ हेल्दी बनाना चाहते हैं तो इस रेसिपी को ज़रूर बनाएँ। सुपर क्रिस्पी बनेगा आज का चटपटा टेस्टी नाश्ता। तो चलिए बना लेते हैं आज का चटपटा नाश्ता। इसके लिए हमें चाहिए दोस्तों एक कप पोहा। इस तरीके से आप पोहा ले लीजिए। इसको हम एक बड़े बर्तन में डाल लेते हैं क्योंकि हमने इसको साफ करना है, धोना है। इसको दो तीन बार मसल मसल के पानी बदल बदल के इस तरह से धो लें। इसका जो पानी इस तरह से गंदा हो जाता है वो निकाल लीजिए। इसमें काफ़ी स्टार्च होता है तो वो आपका निकलना चाहिए। तो दो तीन बार आप इसे धो धो कर स्टार्च निकाल लीजिए और इसका पानी निचोड़ कर निकाल कर इसको ढक कर रख देते हैं दस मिनट के लिए। अब आपने क्या करना है, लेना है एक आलू उबला हुआ। इस तरीके से मैं ले रही हूँ आलू और इसको ग्रेट कर लेते हैं कद्दूकस की हेल्प से। इसको ग्रेट करने के बाद दोस्तों हमने क्या करना है, वापस से लेना है वही पोहा। दस मिनट हो चुके हैं। ये देखिए दोस्तों, पोहा लगभग सॉफ्ट सा हो चुका है। इसको एक बाउल में निकाल लेते हैं क्योंकि हमने इसका आटा सा गूंदना है। इसको बिल्कुल सॉफ्ट बना ले आप इस तरह से मसल मसल के। ये जो पोहा है बहुत ही सॉफ्ट बना ले इसको। ये हो चुका है सॉफ्ट। अब इसमें मिला लेते हैं वही ग्रेटेड आलू जो हमने ग्रेट करके रखा था। अब इसमें डाल लेते हैं दोस्तों दो चम्मच के करीब चावल का आटा, या फिर यहाँ पर चावल के आटे की जगह आप अरारोट भी ले सकते हैं या फिर कॉर्न स्टार्च ले सकते हैं। ये हम बाइंडिंग के लिए डाल रहे हैं। और इसमें जाएँगे और दूसरे मसाले। इसमें डालेंगे दोस्तों, ये मैंने लिया है कड़ी पत्ता काट कर, चार से पाँच कड़ी पत्ता लिया है, काट कर रख लिया था, पहले ही डाल दिया है। और लेंगे थोड़ा सा हरा धनिया। हरा धनिया भी मैंने पहले से ही काट दिया था, तो इसमें डाल लेते हैं। और भी इसमें मसाले जाएँगे, जैसे कि मैंने यहाँ शिमला मिर्च ली है दोस्तों। शिमला मिर्च भी आप छोटे छोटे पीस करके डाल सकते हैं। अगर आपके पास गाजर है वो भी डाल सकते हैं काट कर। एक से दो लेंगे हरी मिर्च काट कर डाल दी है ये भी। और थोड़ा सा लेंगे अदरक। अदरक को आप इस तरह से ग्रेट करके डालें या आप चाकू से काट कर भी डाल सकते हैं। अब इसको मिक्स कर देते हैं और डालेंगे थोड़ी सी इसमें अजवाइन इस तरीके से क्रश करके। लगभग एक चम्मच के करीब है अजवाइन, आप क्रश करके डालिए। ये जो अजवाइन होती है हमारी बॉडी के लिए बहुत ही बढ़िया होती है, इससे खाया पिया पच जाता है, इसलिए आप अजवाइन जरूर डालें। एक चम्मच डालेंगे हम साबुत जीरा और टेस्ट के अनुसार आप नमक डाल लें। मैं यहाँ पर एक से डेढ़ चम्मच नमक डाल रही हूँ इसमें। एक छोटा चम्मच डालेंगे लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा हींग डाल लेते हैं ताकि पेट के लिए बेहतर रहे, और जरा सा डालेंगे इसमें काला नमक। आधा छोटा चम्मच इसमें गरम मसाला डाल लेते हैं। एक चम्मच जाएगा इसमें आमचूर पाउडर और एक चम्मच डालेंगे इसमें चाट मसाला। अब इन सभी चीज़ों को मिक्स कर देते हैं। इसको डो फॉर्म में लाने के लिए दोस्तों, हमने इसमें पानी नहीं डालना है। इसमें हम डालेंगे दो से तीन चम्मच दही। दही ज़्यादा खट्टा ना हो, इस बात का ध्यान रखें। दो से तीन चम्मच डाल लें या फिर जितनी ज़रूरत हो उसके अनुसार आप दही डालकर आप इसका डो तैयार करें। इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है। तो इस तरीके से आपने मसल मसल कर इसको डो फॉर्म में लाना है। यदि दोस्तों आपसे दही ज़्यादा डल जाए तो घबराने वाली कोई बात नहीं है। इसमें जरा सा आप चावल का आटा डाल सकते हैं। यदि चावल का आटा नहीं है तो थोड़ा सा अरारोट डाल सकते हैं या फिर कॉर्न स्टार्च भी डाल सकते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों आपने इसको मसल मसल के आटा सा इसका गूंद लेना है, जैसा कि हम रोटी बनाते हैं। अब क्या करेंगे दोस्तों, लेना है थोड़ा सा तेल हाथ पर लगा लें और इसमें से थोड़ा सा टिक्की के जितना डो ले लें, इसमें से थोड़ा सा पोर्शन ले लें और इस तरह से करते हुए गोल बना लें। जैसे हम रोटी वाला पेड़ा बनाते हैं उस तरीके से आप बना लें। इसमें चाहे तो उंगली की सहायता से इसमें होल कर लें या फिर आप पेन की मदद से भी आप होल कर सकते हैं इसमें, या पेंसिल से भी कर सकते हैं। गोले बनाकर दोस्तों इसमें थोड़ा सा होल कर लें या फिर आप सारे पहले गोले बना लें, इस तरीके से पेड़े बना लें और इस तरीके से पेन की सहायता से आप इसमें होल कर लें। आपके बिल्कुल भी ये फटेंगे नहीं। अब देखिए दोस्तों मेरे सारे पेड़े बनकर रेडी हैं। आप चाहे तो पहले इसके सारे पेड़े बना लें या फिर आप एक एक बनाकर इसमें होल करके रखते जाएँ। तो इस तरीके से मैंने सारे पेड़े बना लिए हैं और इनमें पेन की मदद से आप इस तरह से होल कर लें और तेल को आपने पहले ही गर्म होने के लिए कढ़ाई में रख देना है। तो चलिए दोस्तों गैस पर चलते हैं। इस तरीके से मैंने तेल जो है पहले ही गर्म होने के लिए रख दिया था। अब क्या करेंगे, आपने एक एक इसमें डालना है और थोड़ी देर के लिए इनको नहीं छेड़ना है। जैसा कि आपको लगे एक साइड से ये सीख चुके हैं तो इनको अल्ट पल्ट करते हुए दो मिनट सेक लें। सेकने के बाद देखिए दोस्तों इस तरीके से ये ब्राउन से हो जाएँगे, कलर आ जाएगा इनमें अच्छे से। तो सारे आपने थोड़े थोड़े आपने इसमें तल लेने हैं तेल में। आप गैस मीडियम ही रखें, ज़्यादा फ्लेम आप ना करें। ज़्यादा फ्लेम करेंगे तो ये अंदर से नहीं सीकेंगे और अगर लो फ्लेम करेंगे तो ये तेल पी लेंगे, तो इस बात का आप ध्यान रखें। तो अल्ट पल्ट करते हुए इनको सेक लेना है जब तक कि इनका कलर अच्छे से ब्राउन ना हो जाए। तो ये लीजिए दोस्तों मेरे सारे सीख चुके हैं, अच्छा सा कलर आ गया है इनमें। आप सारे सेक लें थोड़े थोड़े करके। अगर आपका बर्तन बड़ा है तो एक साथ भी सेक सकते हैं। तो ये लीजिए दोस्तों मेरे सारे वड़े तैयार हैं। अब इनको सर्व कर लेते हैं। तो ये लीजिए दोस्तों वड़े तैयार हैं। इनको सॉस के साथ खा सकते हैं, और बहुत ही क्रिस्पी हैं। ये देखिए दोस्तों, मैं आपको करके दिखा रही हूँ, बिल्कुल सॉफ्ट है, अंदर से सॉफ्ट है, बाहर से क्रिस्पी हैं। तो इस तरीके से दोस्तों आप घर पर पोहा से वड़े बना सकते हैं। आलू पोहा वड़े बहुत ही टेस्टी लगेंगे। सुबह की भाग दौड़ में आप इन्हें बना सकते हैं नाश्ते में, या फिर संडे को बना सकते हैं जब सबकी छुट्टी हो, तब आप बना सकते हैं। पूरे परिवार के लिए दोस्तों आप इनको तैयार कर सकते हैं बिल्कुल कम टाइम में। तो दोस्तों वीडियो आपको कैसी लगी, अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में ऐसी ऐसी रेसिपी के साथ। Thank you दोस्तों।